कन्या राशिफल 2024 के अनुसार इस वर्ष आपको ग्रहों के गोचर के अनुसार अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी। वर्ष की शुरुआत से ही शनि महाराज आपके छठे भाव में विशेष रूप से विराजमान रहकर आपके आठवें और बारहवें भाव को भी देखेंगे। इससे आपको स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन यही शनिदेव इन समस्याओं से मुक्ति दिलाने में भी मददगार बनेंगे। बस आपको एक संतुलित और अनुशासित जीवन व्यतीत करना होगा और अच्छी दिनचर्या का पालन करना होगा। जीवन में अनुशासन लाने से आपके सभी काम बनने लगेंगे। शनिदेव की स्थिति नौकरी में अच्छी सफलता दिला सकती है। देव गुरु बृहस्पति वर्ष के पूर्वार्ध में एक मई तक आपके अष्टम भाव में रहेंगे, जिससे धर्म कर्म के मामले में मन तो खूब लगेगा, लेकिन व्यर्थ खर्च भी होंगे और आपके कामों में रुकावटें आ सकती हैं। लेकिन एक मई के बाद यह आपके नवम भाव में चले जाएंगे, जिससे सभी कामों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। आपको संतान संबंधी सुखद समाचार भी मिलने की संभावना बनेगी। राहु पूरे वर्ष आपके सप्तम भाव में बने रहेंगे, इसलिए आपको व्यापार और निजी जीवन दोनों क्षेत्रों में सावधानी बरतनी होगी। राशिफल 2024 के अनुसार कन्या राशि के प्रेमी जातकों के लिए वर्ष की शुरुआत मध्यम रहेगी। भावनाओं को नियंत्रण में रखना आपके लिए बेहद आवश्यक होगा और प्रियतम को कुछ भी कह देना उनसे आपके रिश्ते को बिगाड़ सकता है। सूर्य और मंगल जैसे ग्रहों का प्रभाव चतुर्थ भाव में वर्ष की शुरुआत में रहेगा, जिससे पारिवारिक जीवन में कुछ तनाव बढ़ेगा और इसका असर प्रेम जीवन पर भी पड़ सकता। वर्ष की शुरुआत में बुध और शुक्र तीसरे भाव में रहकर दोस्तों से अच्छे संबंध बनाएंगे और आपका कोई दोस्त भी आपका खास बन सकता है। शनि महाराज की कृपा से और वर्ष की शुरुआत में सूर्य और मंगल के प्रभाव से नौकरी में स्थितियां अनुकूल रहेंगी, बस किसी से भी कहासुनी करने से बचें। व्यापार में सफलता के लिए राहु का मार्गदर्शन आपको मिलेगा, लेकिन किसी भी तरह के शॉर्टकट से बचें और बिना सोचे समझे कहीं भी हाथ डालने से बचें, तभी व्यापार आगे बढ़ पाएगा। विद्यार्थियों के लिए वर्ष की शुरुआत अच्छी रहेगी। शिक्षा को लेकर आप बहुत ज्यादा संजीदा रहेंगे और खूब मेहनत करेंगे। प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपका इस वर्ष चयन हो सकता है। पारिवारिक जीवन वर्ष की शुरुआत में कमजोर रहेगा। माताजी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। भाई बहनों का नजरिया प्रेम पूर्वक रहने की संभावना है। वैवाहिक जीवन में राहु और केतु के प्रभाव से समस्याएं बढ़ेंगी। छठा और आठवां भाव भी पीड़ित होने के कारण आपको जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए और उनसे अच्छे संबंध बनाने पर ध्यान देना चाहिए।
धन के दृष्टिकोण से अच्छे परिणाम मिलेंगे। ग्रहों का दृष्टि संबंध आपके लिए उत्तम परिणाम लेकर आएगा। व्यर्थ के खर्चों से बचेंगे तो आर्थिक रूप से उन्नति प्राप्त कर पाएंगे। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपको विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। आपकी जरा सी लापरवाही आपके लिए किसी बड़ी बीमारी की वजह बन सकती है। स्वयं को नियंत्रण में रखकर इन समस्याओं से बचा जा सकता है।